अजय पुर्शन देखिये वीच ओपडों फॉलोंग टाइप ओप केस्केडिंग स्टाइट तो इन में से केस्केडिंग से टाइक सब्सक्राइब तो देखिए केस्केडिंग साइब तीन थे आपको धियान रखने इन्लाईन इंटर्णल और तीसरा हो गया एक्स्टरेनल तो इन-Line का अर्थ क्या होता है जहां पर बॉडी के अंदर और बोडी के अंदर अगर आप इसको CSS को डिफाइन करोगे तो वो क्या के लेगा इं-लाइन ओके और इंटरनल के अंदर क्या हो गया आपको जो CSS है उसको डिफाइन का करना है हेड सेक्षिन के अंदर कहा करना है हेड सेक्षिन के अंदर पर उसका जो रेफरेंस है वह आपको कहा देखना है बोडी सेक्षिन के अंदर ठीक है ना और एक्स्टरनल के इंदर क्या हो जाएगा आपको CSS को कोई external file के इंदर आपको define करना कहा करना है external file के उसका reference आप क्या दे सकते हो जिस्ताइब का अब यूज्च कर रहे हैं उसके इंदर दे सकते हो और उसका लिंक आप उसका लिंक आप डोक्युमेंट के अंदर दे सकते हो ओके लिए थैंक यू